इस वीडियो में दोस्तों डिस्कस करेंगे RATNAVEER प्रिसाइजन इंजीनियरिंग लिमिटेड के बारे में, जो कि कंपनी कुछ टाइम पहले ही हमें मार्केट में लिस्ट होती हुई देखने को मिली है। आज कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी और कंपनी ने अपनी क्वार्टर वन की अर्निंग्स अनाउंस कर दी और काफ़ी सारे लोगों ने अभी तक इसके आईपीओ को होल्ड किया हुआ है। तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं आपने कितने में खरीदारी करी है और आपके पास कितने शेयर्स ऑलरेडी अभी पड़े हुए हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कंपनी के क्वार्टर वन के नतीजे कैसे रहे। तो सारे फिगर मिलियंस में इन करोड़ में बात करने वाले हैं। जून 2023 क्वार्टर वन की अर्निंग्स है, देन क्वार्टर फोर का डेटा है, देन जून 2022 की अर्निंग्स है, जो पिछले साल का कंपनी का क्वार्टर वन था। तो टोटल इनकम की बात करें कंपनी की, जो कि हमारा टोटल रेवेन्यू कितना जनरेट किया, जो कि ईयरली बेसिस पे 93 करोड़ से बढ़ के 118 करोड़ पे आ गया और क्वार्टरली 151 करोड़ से कम होकर 118 करोड़ पे। नंबर मिलियंस में इन करोड़ में बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी की रेवेन्यू इस बार कम रहे थोड़े बहुत, बट ईयरली बेसिस पे एक ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। बात करें टोटल एक्सपेंसेस की कि खर्चे कितने रहे, तो ईयरली बेसिस पे इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी 87 करोड़ से बढ़ के 107 करोड़ पे आ गए। क्वार्टरली इनकम कम रही तो एक्सपेंसेस भी 140 करोड़ से कम होकर 107 करोड़ पे। तो जिस तरीके से क्वार्टरली इनकम कम रही, खर्चे कम रहे और ईयरली बेसिस पे इनकम बढ़ी तो कंपनी के एक्सपेंसेस भी बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं कि आफ्टर टैक्स एडजस्टमेंट कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ, जो कि होता है प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड, जो कि ईयरली बेसिस पे 5 करोड़ से बढ़ के 8 करोड़ पे आ गया और क्वार्टरली 9 करोड़ से कम होके 8 करोड़ पे। तो क्यू ऑन क्यू प्रॉफिट्स थोड़े बहुत कम रहे और ईयरली बेसिस पे एक ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के ईपीएस में। ईयरली प्रॉफिट्स बढ़े तो ईपीएस भी 1.60 से 2.37 पे आ गया और क्वार्टरली थोड़ी बहुत गिरावट है तो ईपीएस भी 2.65 पे 2.37 पे आ गया। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे RATNAVEER के नंबर जो कि मार्केट आवर्स में ही अनाउंस हुए और मार्केट की रिएक्शन की बात करें तो 1% से ज़्यादा की तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। आपके पास कितने शेयर्स हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।